So hi guys welcome to LIS Pathshala और आज के इस वीडियो में हम Sears list of subject headings के बारे में जानेंगे। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन से शुरू करेंगे। जैसे कि हम सब जानते हैं कि लाइब्रेरी में कई तरह के डॉक्यूमेंट्स होते हैं और लाइब्रेरी डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट को हम लाइब्रेरी कैटलॉग कहते हैं। सी ए कटर ने लाइब्रेरी कैटलॉग के पर्पस को कुछ इस तरह से डिफ़ाइन किया है कि जब किसी पर्सन को उसकी ज़रूरतमंद बुक की तरफ पहुँचाया जा सके, चाहे उसे ऑथर के बारे में पता हो, चाहे उसे टाइटल के बारे में पता हो, या फिर उसे उस टॉपिक या सब्जेक्ट के बारे में पता हो। पर हम इस वीडियो में सिर्फ सब्जेक्ट अप्रोच के ऊपर फोकस करेंगे। और जैसे कि हमें पता है कि लाइब्रेरी में एक सब्जेक्ट कैटलॉग होता है जो कि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में रखा जाता है और वो सब्जेक्ट कैटलॉग यूज़र की सब्जेक्ट अप्रोच को फुलफ़िल करता है। इसी सब्जेक्ट कैटलॉग में हम सब्जेक्ट हेडिंग का यूज़ करते हैं और इस सब्जेक्ट हेडिंग में यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए और कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए हम सब्जेक्ट हेडिंग लिस्ट का यूज़ करते हैं। और आज के टाइम में सबसे पॉपुलर सब्जेक्ट हेडिंग लिस्ट दो हैं। पहले the Library of Congress list of subject headings और दूसरी Sears list of subject headings. पर हम इस वीडियो में सिर्फ Sears list of subject headings के बारे में जानेंगे। Sears list of subject heading जानने से पहले हम सब्जेक्ट हेडिंग के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे कि जब हम किसी टॉपिक या सब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करने के लिए कोई यूनिवर्सली एक्सेप्टेड टर्म्स का यूज़ करते हैं तो उसको सब्जेक्ट हेडिंग कहा जाता है। अगर कोई यूज़र वो टाइटल अप्रोच या ऑथर अप्रोच से अपनी बुक को सर्च करता है तो उसके ज़्यादातर चांसेस ये है कि उसको बुक फाइंड करने में बहुत ज़्यादा समय लगेगा। और दूसरी साइड अगर उसको उसके टॉपिक या सब्जेक्ट के बारे में पता है या फिर सब्जेक्ट अप्रोच से वो बुक फाइंड करता है तो ज़्यादातर चांसेस ये है कि उसका समय और एनर्जी दोनों बच सकती है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये लाइब्रेरी साइंस का लॉ जो कि कहता है कि save the time of reader को फुलफ़िल करता है। Sears list of subject headings या फिर सीयर्स लिस्ट एक ऐसा टूल है जो कि लाइब्रेरी के डॉक्यूमेंट्स को एक स्टैंडर्ड सब्जेक्ट हेडिंग्स असाइन करने के काम आता है। वैसे तो ये सबसे पहले स्मॉल लाइब्रेरीज़ के लिए ही बनाया गया था, पर जैसे जैसे ये पॉपुलर हुआ और इसके स्कोप ने भी बहुत ही ग्रो किया और आज के टाइम में ये स्मॉल और मीडियम साइज़ की लाइब्रेरीज़ के लिए यूज़ किया जाता है।
और अगर हम पाकिस्तान या इंडिया की बात करें तो ये पब्लिक, कॉलेज या स्मॉल यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज़ के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। sears लिस्ट एक सब्जेक्ट अथॉरिटीज़ को प्रिपेयर करने के लिए एक टूल है या फिर इसको एक वोकेबलरी कंट्रोल टूल भी कहा जा सकता है। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि ये एक alphabetical list of subject headings है। चलो एक एग्जांपल से समझते हैं। सपोज़ एक रीडर आया और उसको एक बुक चाहिए documentation by S R Ranganathan. तो इसमें उसको मुश्किल पेश ये आएगी कि उसको डॉक्टर एस आर रंगानाथन के अंडर जितने भी कैटलॉग कार्ड्स हैं उसको वो देखना पड़ेगा, फिर जाके उसको उसकी ज़रूरतमंद किताब मिल सकती है। पर अगर उसको सब्जेक्ट के बारे में पता है, जैसे कि सब्जेक्ट हेडिंग है डॉक्यूमेंटेशन, तो ये सब्जेक्ट कैटलॉग का यूज़ करते हुए वो अपनी ज़रूरतमंद किताब ढूंढ लेता है। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि उसको अपने टॉपिक के रिलेटेड और ऑथर्स की और भी किताब मिल जाएंगी। और इधर एक ये फ़ायदा है कि ये टाइटल अप्रोच या ऑथर अप्रोच के मुकाबले में बहुत ही कम समय लेगा आपका और कम एफर्ट्स भी लेगा और प्लस आपको अपने टॉपिक के रिलेटेड और भी किताबें मिल जाएंगी। तो चलिए अब हम sears लिस्ट के ओरिजिन या फिर हिस्ट्री के बारे में जानते हैं। तो sears लिस्ट का पहला एडिशन मिनी ई एल sears के द्वारा 1923 में प्रिपेयर किया गया था और इसका title list of subject heading for small libraries था। 1926 में इसका सेकंड एडिशन पब्लिश हुआ, जिसमें हमें सी ऑल्सो रेफरेंस देखने को मिल जाता है और प्रैक्टिकल सजेशंस भी मिल जाती हैं। थर्ड एडिशन में बिगनर्स के लिए सब्जेक्ट हेडिंग वर्क इंक्लूड किया गया, जो कि 1933 में पब्लिश हुआ था। फोर्थ एडिशन 1939 में पब्लिश हुआ और फिफ्थ एडिशन 1944 में पब्लिश हुआ था। ये दोनों एडिशन के पब्लिशर इजाबेल स्टीवेंसन मॉन्ट्रो हैं। इन एडिशन में डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन नंबर्स को भी इंक्लूड किया गया था। सिक्स्थ एडिशन आते आते इसका title Sears list of subject heading रखा गया और जो कि 1950 में पब्लिश हुआ था और सेवन्थ एडिशन 1954 में पब्लिश हुआ। sears लिस्ट के एट्थ एडिशन के एडिटर बर्था एम फेरिक थे और नाइन्थ और टेंथ एडिशन में डीडीसी नंबर्स को हटा दिया गया था। इलेवेंथ एडिशन में डीडीसी नंबर्स को फिर वापस लाया गया। ट्वेल्थ एडिशन 1982 और थर्टीन्थ एडिशन 1986 में पब्लिश किया गया।
फोर्टीनथ एडिशन में subject headings for children's literature को भी इंक्लूड किया गया। इसके एडिटर मार्टा टी मोने थे और ये 1991 में पब्लिश हुआ था। sears लिस्ट का फिफ्टींथ एडिशन 1994 में पब्लिश हुआ, सिक्सटीन्थ एडिशन 1997 में पब्लिश हुआ, सेवनटीन्थ एडिशन 2000 में पब्लिश हुआ, एटीन्थ एडिशन 2004 में पब्लिश हुआ, नाइनटीन्थ एडिशन 2007 में पब्लिश हुआ, ट्वेंटियथ एडिशन 2010 में पब्लिश हुआ, ट्वेंटी फ़र्स्ट एडिशन 2014 में और ट्वेंटी सेकेंड एडिशन 2018 में पब्लिश हुआ। आज के टाइम में अगर हम सबसे लेटेस्ट एडिशन के बारे में बात करें तो वो ट्वेंटी थर्ड एडिशन है, जो कि थर्टी सितंबर 2022 को पब्लिश हुआ। sears लिस्ट के ट्वेंटी थर्ड एडिशन के पब्लिशर एच डब्ल्यू विल्सन है और डिस्ट्रीब्यूटर ग्रे हाउस पब्लिशिंग है। इसकी वेबसाइट और ईमेल आपको वीडियो में दिख रही होगी। आज के टाइम में Sears list of subject heading MARC format और डाटाबेस के रूप में भी अवेलेबल है। Twenty third edition public school और एकेडमिक लाइब्रेरियंस की मदद से तैयार किया गया। इसमें कई नए टॉपिक्स ऐड किए गए, ग्रोइंग लिटरेचर को ऐड किया गया और कई एडवांस टेक्नोलॉजीज़ के रिलेटेड टॉपिक्स या फिर लेटेस्ट टॉपिक जैसे कि कोविड नाइन्टीन जैसे टॉपिक्स को इसमें इंक्लूड किया गया। इस एडिशन में एब्रिज्ड वेब डीवी के नंबर्स को क्लासिफिकेशन के लिए यूज़ किया गया है। चलो अब हम लिमिटेशंस की बात करते हैं। तो sears लिस्ट में ये देखने को आया है कि ये ज़्यादातर अमेरिकन क्रिश्चियन या वेस्टर्न कल्चर को फोकस रखते हुए डिज़ाइन किया गया था। इसमें अमेरिकन स्पेलिंग्स का यूज़ किया गया है, पर जिन कंट्रीज़ में ब्रिटिश स्पेलिंग्स की का यूज़ किया जाता है उनमें sears लिस्ट को यूज़ करने में थोड़ी सी दिक्कत पेश आती है। sears लिस्ट में बहुत सी सब्जेक्ट हेडिंग ऐसी हैं जो कि इंडिया के कल्चर और मूवमेंट के अकॉर्डिंग सेट नहीं बैठती, जैसे कि only child family, unmarried father, teenage fathers. Indic subject और कंसेप्ट के रिलेटेड इसमें हेडिंग्स नहीं देखने को मिलती। इसमें caste system, gurdwara, sati, child marriage, dowry bride, burning ऐसे तरह के टॉपिक्स के रिलेटेड सब्जेक्ट हेडिंग नहीं देखने को मिलती। ये अगर हम एटीन्थ एडिशन की बात करें तो लगभग सिक्सटी सब्जेक्ट हेडिंग सिर्फ और सिर्फ बाइबल से रिलेटेड है, और जबकि वेदास की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ एक एंट्री उसमें देखने को मिल जाएगी। सिख स्कल्पचर्स, गुरु ग्रंथ साहिब जी के रिलेटेड एक भी एंट्री आपको देखने को नहीं मिलेगी। सो ये सारे लिमिटेशंस जानने के बाद इंडिया जैसे देश में सब्जेक्ट हेडिंग्स या फिर Sears list of subject heading use करने में थोड़ी सी दिक्कत पेश आ सकती है।
So last but not the least conclusion पे आते हैं कि Sears list of subject heading या फिर sears लिस्ट एक वोकेबलरी कंट्रोल टूल है जो कि एक स्टैंडर्ड सब्जेक्ट हेडिंग्स को असाइन करने के काम आता है। ये library of Congress subject heading list को बेस बना के इसका फॉर्मेट तैयार किया गया था। पर आज के टाइम में इन दोनों में ये फ़र्क है कि sears लिस्ट स्मॉल और मीडियम साइज़ की लाइब्रेरीज़ के लिए ज़्यादा यूज़ की जाती है और L C H S large libraries में यूज़ की जाती है। तो आज की वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और जाते जाते लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।